Hello students, welcome all of you on AKSHI ACADEMY YouTube channel. Students, आज इस वीडियो में हम 9 November 2020 की 10th क्लास के मैथ सब्जेक्ट की जो worksheet है, worksheet नंबर 53, ये हम सॉल्व करेंगे। ओके, एंड द worksheet का जो टॉपिक है वो क्या है, problems based on segment and sector of a circle. कि जो भी हमने जो डिस्कस किया था लास्ट वीडियोस में कि जो भी आपके पास सर्कल होता है उसमें जो सेगमेंट का भी हमने एरिया कैलकुलेट करना सीखा था और उसके साथ साथ सेक्टर का भी हमने एरिया कैलकुलेट करना सीखा था। तो हम यहाँ पर आज क्या करेंगे, उन्हीं कॉन्सेप्ट के लिए, उन्हीं कॉन्सेप्ट पर बेस्ड जो क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे। क्लियर? तो यहाँ पे हमारे पास क्या किया हुआ है, फोर एग्जाम्पल्स हैं जो वो गिवन है। फोर एग्जाम्पल्स के बाद हमारे पास कुछ क्वेश्चन हैं जिन्हें हमें सॉल्व करना है। तो जो एग्जाम्पल्स हैं सबसे पहले मैं इनको वन बाय वन ले लेती हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल की। फर्स्ट एग्जाम्पल में हमारे पास कॉन्सेप्ट क्या है कि A B C D is a trapezium. आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आपके पास क्या है, ए बी सी डी है और वो क्या है, एक ट्रेपेजियम है। Okay, with A B side is parallel to D C side. यहाँ पे ए बी साइड, ये वाली जो साइड है डी सी साइड के इसके पैरेलल है। क्लियर? नेक्स्ट इसके बाद A B side is 18 centimetre, ये वाली जो ए बी साइड है दैट इज़ 18 सेंटीमीटर और डी सी हमारे पास है 32 सेंटीमीटर। और इनके बीच में जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक, इन दोनों साइड्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो हमारे पास है 14 सेंटीमीटर। क्लियर? तो ये आपके पास ट्रेपेजियम का केस है। तो फिर उसके बाद आपसे यहाँ पे कहा गया है कि जो ट्रेपेजियम के आपके पास वर्टिसेस हैं ए बी सी डी, इनको सेंटर सपोज करके क्या किया हुआ है, सर्किल के जो आर्क है वो यहाँ पे ड्रॉ किए गए हैं, जिनकी जो रेडियस है वो क्या है, 7 सेंटीमीटर है। जितने भी यहाँ पे आर्क कट किए गए हैं सबकी जो रेडियस है 7 सेंटीमीटर है। And then find the area of the shaded region of the figure. आपको ये जो शेडेड पोर्शन है इसका आपको एरिया जो है वो कैलकुलेट करना है। तो बच्चे आप देख पा रहे होंगे इस शेप के अकॉर्डिंग क्या कि हम यहाँ पे क्या करते हैं, शेडेड पोर्शन का जो एरिया है उसको कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं, ट्रेपेजियम का एरिया कैलकुलेट करते हैं और इसमें से ये जो भी हमारे पास सर्कल के पार्ट है इनको माइनस कर देते हैं। क्लियर? सो हम यहाँ पर लिखेंगे एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एरिया कैलकुलेट करना है किसका, ट्रेपेजियम का। सो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम और माइनस कर देना है किसका, जो भी आपके पास सर्कल है यहाँ पे सर्कल के फोर पार्ट्स। तो बच्चा आप देख पा रहे होंगे कि अगर आप इन फोर पार्ट्स को एक बार रीअरेंज करके देखें इस तरीके से, तो ये आपके पास 1 2 ये 3 और ये हो गया 4। तो ये चारों पार्ट्स मिलकर क्या करते हैं, एक सर्कल बनाते हैं, बनाते हैं ना। तो हम क्या कर सकते हैं कि इन चारों पार्ट्स के अलग-अलग इन ये जो भी हमारे पास सेक्टर्स है इनका एरिया ना कैलकुलेट करके हम क्या कर सकते हैं, जो भी आपके पास सर्कल होता है उसका यहाँ पे एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं, तो भी हमारे पास सेम सिचुएशन मिलेगी, मतलब सेम आंसर होगा। तो हमें जो ईजी होगा हम वो करते हैं। So area of trapezium, trapezium का आपके पास एरिया का क्या फॉर्मूला होता है, half into sum of parallel sides. Sum of parallel sides में आपके पास ए बी और डी सी का आप सम करेंगे इनटू डिस्टेंस बिटवीन देम, जो भी आपके पास पैरेलल साइड्स होती हैं उनके बीच का डिस्टेंस, और वो हमारे पास 14 सेंटीमीटर गिवन है। ये देखिए, क्लियर। अब आपको माइनस कर देना है सर्कल का एरिया। तो सर्कल का फॉर्मूला होता है हमारे पास pi r square, where r, r हमारे पास 7 सेंटीमीटर गिवन है। हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं वैल्यूज़ को पुट करके। तो हाफ ए बी की वैल्यू है हमारे पास 18, डी सी है हमारे पास 32, ओके, और मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम 14 से, फिर minus pi that is equal to twenty two upon seven और ये सेवन सेवन। तो आप देख रहे हैं कि 2 से आपका ये कैंसिल हो जाएगा, 14 कितने टाइम, 7 टाइम, 18 और 32 आपके पास होंगे 50, तो 50 को आपने मल्टीप्लाई किया 7 से, माइनस इस 7 से ये 7 कैंसिल, तो 22 को आपने 7 से मल्टीप्लाई किया तो आपको कितना मिला 154। तो 50 को जब हम 7 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है 350 माइनस 154, माइनस कर दीजिए, 10 माइनस 4 आपके पास क्या हो जाएगा 6, फिर उसके बाद 4, 14 माइनस 5 हो जाएगा आपके पास 9, 2 माइनस 1 हो जाएगा 1। So 196 centimetre square will be the answer of the shaded portion. ये आपके पास आपका आंसर आ जाता है, ठीक है। ये देखिए आपके पास यहाँ पे जो एरिया आपको मिला है शेडेड पोर्शन का, यहाँ पर देखिए आपके पास कितना आ रहा है 196। क्लियर हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, ये क्लियर, ओके। तो अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट जो लेते हैं वो किसका लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर 2 का। सो एग्जाम्पल नंबर 2 में हमारे पास कॉन्सेप्ट है find the area of the sector of a circle. आपको यहाँ पे एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है, और एरिया भी किसका, सेक्टर ऑफ ए सर्कल, यानी कि ये जो सेक्टर बना हुआ है ना, इस सेक्टर का आपको एरिया कैलकुलेट करना है, ओके, ऑफ रेडियस 5 सेंटीमीटर। अब आपके पास जो कॉन्सेप्ट है उसके अकॉर्डिंग जो रेडियस है वो कितना है, 5, कितना है, 5 सेंटीमीटर है, क्लियर। और उसके बाद जो करस्पॉन्डिंग आर्क लेंथ है, आर्क लेंथ यानी कि एल, और एल का जो फॉर्मूला होता है हमारे पास क्या होता है, 2 pi r theta upon three sixty degree. ये आपके पास गिवन है कितना, 3.5। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, एल की जगह 3.5 रखते हैं, 2 पाई, पाई की जगह हम क्या रखते हैं, twenty two upon seven, R radius है हमारे पास 5, थीटा हमारे पास नहीं है, and upon three sixty degree. Since यहाँ पे हमारे पास थीटा नहीं है तो हम यहाँ पे थीटा को कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं, बाकी सबको तो क्या करते हैं, शिफ्ट कर देते हैं। तो 3.5 तो है ही, 360 ऊपर आ जाएगा और 7 भी ऊपर चला जाएगा। फिर 2 इंटू ट्वेंटी टू इंटू फाइव ये आपके पास डिनोमिनेटर में आ जाता है। अब आप यहाँ पर देखिए, आपने डेसिमल हटाया तो आपके पास आ गया है 10। इस 10 से ये 0 कैंसिल हो जाती है, ओके। फिर उसके बाद 5 है, 5 सेवन जा थर्टी फाइव और उसके बाद 2 से ये कैंसिल होगा, 2 से 18 टाइम्स। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखते हैं आपको मिलता है seven into eighteen into seven divided by twenty two. Two से कैंसिल कीजिए, 9 टाइम कैंसिल हो जाएगा और नीचे 11। तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है four forty one divided by eleven. ये हमारे पास क्या आ जाता है, तो यहाँ पे देखिए आपके पास जो थीटा है वो आ चुका है। क्लियर, थीटा की वैल्यू हमें मिल जाती है। अब हम थीटा की वैल्यू के बाद हमारे पास नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, find the area of this sector, यानी कि हमें pi r square theta upon 360 degree जो है इस फॉर्मूले में वैल्यूज़ अप्लाई करनी है। चलिए हम वैल्यूज़ अप्लाई करते हैं। पाई हमारे पास है twenty two upon seven and then उसके बाद हमारे पास है रेडियस, रेडियस है फाइव इंटू फाइव। थीटा हमने कैलकुलेट कर लिया है four forty one divided by eleven और हमें लास्ट में डिवाइड करना है 360 से। तो चलिए कैंसिल कीजिए, 11 से 22 आपका 2 टाइम कैंसिल, फिर यहाँ पर आप देखो 2 और 5 10 बन गया, 10 से एक ज़ीरो कैंसिल। फिर नेक्स्ट आपके पास सेवन वन जा सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो five into sixty three divided by thirty six, nine से कैंसिल होगा, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री। तो seven into five thirty five upon four divide कर दीजिए। आप डिवाइड करेंगे तो फोर एट जा थर्टी टू, थ्री बचेगा, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट और उसके बाद टू बचेगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारे पास क्या आ जाती है, this is the area. Okay, ये हमारे पास जो हमारा सेक्टर है उसका एरिया आ जाता है। अब सेकंड एग्जाम्पल के बाद नेक्स्ट हमारे पास जो एग्जाम्पल नंबर थर्ड है हम उसको देखते हैं। और इसमें हमारे पास कॉन्सेप्ट क्या है, a brooch is made with silver wire in the form of a circle with diameter thirty five M M. देखो आप क्या कर रहे हो, एक वायर ले रहे हो और इस वायर से इस तरीके से आप क्या कर रहे हो, एक ब्रोच बना रहे हो, सर्कुलर फॉर्म में बना रहे हो। क्लियर। तो आपको इसका जो डायमीटर है वो कितना गिवन है, यहाँ पे थर्टी फाइव एम एम गिवन है। Clear. The wire is also used in making five diameters. अब आप इस वायर का क्या कर रहे हो, यहाँ पे ये देख रहे हो ना, ये डायमीटर्स बने हुए हैं। आपने जो भी आपने वायर है उस वायर की हेल्प लेकर ये डायमीटर भी आपने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है। Clear. Which divide the circle into ten equal sectors. और आप देख भी पा रहे होगे कि आपके पास यहाँ पे जो भी आपका सर्कल है वो कितने पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड हो जाता है, It is divided into ten equal parts. Clear? और ये जो भी हमारे पास इक्वल पार्ट्स हैं ये क्या है, हमारे पास सेक्टर्स हैं। Now find the total length of the silver wire required. हमारे पास जितना भी हमने वायर यूज़ किया है हमें उसकी लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो आपने देखा होगा कि जो वायर है उसके आपने यूज़ किस किस में किया है। आपने एक तो सर्कुलर ऐसे फॉर्म बनाया, यानी कि एक तो सरकमफ्रेंस, फिर उसके बाद आपने फाइव क्या किए हैं, आपने फाइव डायमीटर्स भी उसी वायर से बनाए हैं। तो मतलब इतना हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास जो वायर है उसकी लेंथ मिल जाएगा। तो सी, सी यानी कि सरकमफ्रेंस, क्या फॉर्मूला होता है, two pi r, okay, plus five into diameter D. Two R को आप डी से डिनोट कर सकते हो, तो pi D plus five D, pi that is equal to twenty two upon seven और डी, डी हमारे पास क्या हो जाती है, डायमीटर, डायमीटर है हमारे पास thirty five, plus five into diameter thirty five, seven से thirty five five time cancel, twenty two into five हो गया हमारे पास वन टेन, वन टेन और थर्टी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए कितना आएगा वन सेवेंटी फाइव। इनको ऐड कर देते हैं तो टू एटी फाइव सेंटीमीटर हमारे पास आ जाती है length of the wire. Clear? Second, second में आपसे क्या पूछा है, the area of each sector of the brooch. जो भी आपके पास यहाँ पर टेन सेक्टर्स बने हैं उनमें आपको हर एक का आपको एरिया बताना है। Okay, area of each sector. तो अच्छा बच्चे एक बात बताइए यहाँ पे कि ये तो आपको कैलकुलेट करना ही है, क्या होगा। क्लियर? आपके पास ये जो टोटल सर्कल है ये कितने सेक्टर्स में डिवाइडेड है, अभी अभी हमने बताया कि ये टेन सेक्टर्स में डिवाइडेड है। क्लियर? तो अगर हम यहाँ पे area of one sector calculate करें तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, टोटल सर्कल के जो एरिया है, okay, total area of circle, इसको हम डिवाइड करेंगे किससे, टेन से। तो टोटल सर्कल का एरिया, उसके लिए हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे पाई आर स्क्वायर और डिवाइड कर देंगे टेन से। पाई, पाई कितना होता है हमारे पास twenty two upon seven. Radius, radius हमारे पास क्या हो जाएगी, हमारे डायमीटर का हाफ, सो थर्टी फाइव अपॉन टू, और लास्ट में आप इसे डिवाइड कीजिए टेन से। जो कैंसिल होता है उसे कैंसिल कर दीजिए, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव से फाइव टू जा टेन। नेक्स्ट अब आप यहाँ पर देखते हैं आपके पास जो वैल्यूज़ बचती हैं, टू से ये और कैंसिल हो जाएगा इलेवन टाइम, इलेवन को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई किया तो आपको मिला three eighty five divided by two into two और ये हो जाता है आपके पास फोर। तो थ्री एटी फाइव में हम फोर से डिवाइड कर देते हैं, फोर से डिवाइड करोगे तो कितनी बार जाएगा, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, टू बचेगा ट्वेंटी फाइव, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फिर उसके बाद आपके पास वन बचेगा तो फोर टू जा एट और लास्ट में फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो नाइन्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव ये हमारे पास क्या आ जाता है, ये आपके पास आ जाता है सर्कल के सेक्टर का area. Clear? Three eighty five upon four, that means ये देखिए ninety six point two five centimetre square. Clear हुआ? तो एग्जाम्पल नंबर थ्री आपका क्लियर है। एग्जाम्पल नंबर थ्री के बाद नेक्स्ट अब हमारे पास जो एग्जाम्पल फोर है हम उसको लेते हैं।
Example 4, according to this a round table cover has 6 equal designs as shown in figure. ये देखिए आपके पास यहाँ पे क्या है, एक राउंड टेबल है, क्लियर। और इस राउंड टेबल में यहाँ पे क्या है, 6 डिज़ाइंस बने हुए हैं। अगर आप देख पा रहे हैं और आपको ध्यान है अच्छे से, क्या जैसे कि अगर हम ये सर्कल जो है यहाँ पे ड्रॉ करें और ये हम ले लेते हैं क्या, सेक्टर, तो ये वाला जो पोर्शन होता है ये हमारे पास क्या हो जाता है, दैट इज़ कॉल्ड सेगमेंट। ये हमारा सेगमेंट होता है। तो इस, ये जो हमारे पास फिगर है, इस फिगर में हमारे पास कितने सेगमेंट है, 6 सेगमेंट है। ओके, यानी कि ये 6 सेगमेंट हमारे पूरे सर्कल को 6 पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, कर रहे हैं ना। तो 6 पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं तो थीटा क्या हो जाएगा, हर एक का कंप्लीट एंगल होता है 360 डिग्री, 6 पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, सो ये हो जाएगा 60 डिग्री। ओके, क्लियर। अब हमें इनका एरिया कैलकुलेट करना है, यानी कि हम एक जो सेगमेंट है उसका एरिया कैलकुलेट कर लें और फिर हम क्या करें, हम उसको मल्टीप्लाई कर लें किससे, 6 से, तो हमारे पास सारा जो डिज़ाइन है उसका हमारे पास एरिया आ जाता है। तो एरिया ऑफ वन सेगमेंट हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसके लिए हम एरिया ऑफ सेक्टर में से माइनस कर देते हैं किसको, एरिया ऑफ ट्रायंगल को, जो भी हमारे पास ट्रायंगल बन रहा है उसको। क्लियर। तो एरिया ऑफ सेक्टर सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं। सेक्टर का एरिया का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, pi r square theta upon 360 degree. ठीक है, आप वैल्यूज़ रख दीजिए। पाई, पाई की वैल्यू आप देख रहे हैं यहाँ पे आपने रखा 22/7। ओके, आर स्क्वायर, आर आपके पास रेडियस गिवन है 28 सेंटीमीटर है, सो 28 इंटू 28। चलिए अब यहाँ पे भी मैं आपको रख के दिखा देती हूँ। 22/7 मल्टीप्लाई बाय 28 इंटू 28 और थीटा, थीटा कितना है भाई, थीटा 60 डिग्री है। ओके, और डिवाइड कर रहे हो आप किससे, 360 से। 60 से 360 6 टाइम कैंसिल, 7 से 28 4 टाइम। तो अब आप देखो जो कुछ और कैंसिल हो सकता है उसे कैंसिल कर दीजिए। 4 से 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, तो आपके पास आ जाता है 22 इंटू 28 और उसके बाद में क्या, 2 डिवाइडेड बाय 3। जब हम इन सबको मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास आ जाता है आंसर 410.66। ये हमारे पास आ जाता है सेक्टर का एरिया। क्लियर। तो हमें यहाँ से सेक्टर का जो एरिया है वो तो क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट अब हमारे पास कॉन्सेप्ट क्या है, ट्रायंगल का एरिया। तो ट्रायंगल के एरिया के लिए अब हम यहाँ पर देखते हैं कि ये जो भी हमारे पास ट्रायंगल बनता है थीटा का बनता है, ये रेडियस है, ये रेडियस है, सेम है। और आपके पास ये जो लाइन सेगमेंट्स है वो भी कितने बन रहे हैं यहाँ पे, अगर आप ध्यान दें तो ये भी आपके पास 6 बन रहे हैं। ओके, और जब ये आपके पास 6 बन रहे हैं तो इनकी भी लेंथ क्या होगी, इक्वल होगी। तो इट मीन्स ये भी 6 पार्ट में डिवाइड हो जाएंगी। तो ये हमारे पास क्या बन गया है, एक ट्रायंगल बन जाता है, और वो भी कौन सा, इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसका हमारे पास फॉर्मूला होता है एरिया का root three by four into A square. Okay, A A आपकी क्या है, रेडियस है, तो हमने यहाँ पे root three by four into twenty eight का स्क्वायर कर देते हैं। तो हमारे पास जो वैल्यू आती है इसका सॉल्व करने पर root three by four multiply by twenty eight into twenty eight, four को आपने मल्टीप्लाई किया, डिवाइड किया आपने ट्वेंटी फोर से, आपने कैंसिल किया ट्वेंटी एट को सेवन टाइम, रूट थ्री आपके पास है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, और उसके बाद सेवन को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई किया। ओके, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, कैरी हो गई फाइव, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन और फाइव आपके पास हो गया वन नाइन, नाइनटीन। तो यहाँ पे हमारे पास जब हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आ जाता है three hundred thirty three point two centimetre square. Clear? ये आपके पास किसका आया एरिया, ट्रायंगल का। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको फोर टेन पॉइंट सिक्स सिक्स यानी कि जो आपने सेक्टर का एरिया निकाला था उसमें से आपको इस ट्रायंगल के एरिया को माइनस कर देना है। और जब आप इसको माइनस कर दोगे तो आपके पास माइनस करने पर आपको मिलेगा सेवेंटी सेवन पॉइंट फोर सिक्स। ये आपके पास एक सेगमेंट का एरिया है, ओके, वन सेगमेंट। तो आपको चाहिए कितना, कंप्लीट डिज़ाइन का, ओके। और जो भी आपके पास यहाँ पे जो आपका कंप्लीट डिज़ाइन है उसमें आपके पास कितने पार्ट्स हैं, सिक्स पार्ट्स हैं। यानी कि आप सेवेंटी सेवन पॉइंट फोर सिक्स को मल्टीप्लाई कर दीजिए नेक्स्ट टाइम किससे, सिक्स से, ओके। तो आप जब इसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास आ जाएगा क्या, एरिया ऑफ डिज़ाइन। तो चलिए अब मल्टीप्लाई भी कर लेते हैं। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सिक्स हो गया, कैरी हो गई है थ्री, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और थ्री हो गया है ट्वेंटी सेवन, तो कैरी हो गई है टू, फिर सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, फोर्टी टू और टू हो गया है forty four, again six two seven जा फोर्टी टू और फोर्टी टू और फोर हो गया है फोर्टी सिक्स। तो हमारे पास आ जाता है four sixty four point seven six. ये हमारे पास क्या आ जाता है, एरिया आ जाता है। क्लियर? तो इस एरिया के बाद हमें क्या कहा है, find the cost of making the design. देखिए, find the cost of making the design, और वो भी डिज़ाइन के लिए कॉस्ट क्या गिवन है, at the rate of zero point three five per centimetre square. यानी कि अब आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए किससे, ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव से, और क्लियर। तो फाइनली आपके पास आंसर आ जाएगा one hundred sixty two point six six rupees answer. ये हमारे पास आंसर होगा किसका, फोर्थ एग्जाम्पल का। तो इस तरीके से हमारा फोर्थ एग्जाम्पल जो है वो क्लियर होता है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ भी आया होगा। ठीक है, अब इन एग्जाम्पल्स के बाद हमारे पास जो क्वेश्चन है हम उनको ले लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, a square O P Q R is inscribed in a quadrant O A Q B of a circle.
If the radius of the circle is 62 centimetre, radius आपके पास है क्या, 62 centimetre. Find the area of the shaded region. हम शेडेड रीजन का एरिया फाइंड आउट करने के लिए यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमारे पास जो शेप है वो किसकी है, ये हमारे पास एक क्वाड्रेंट है। क्लियर, ये देखो ये हमारे पास क्या है, एक क्वाड्रेंट है। इस क्वाड्रेंट में से अगर हम इस को माइनस कर दे, इसके एरिया को माइनस कर दे, तो हमारे पास क्या आएगा, शेडेड रीजन का एरिया आ जाएगा। सो हम यहाँ पर लेते हैं एरिया ऑफ शेडेड रीजन। जो भी हमारे पास शेडेड रीजन है उसका एरिया हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो उसके लिए हमें क्या-क्या करना है, एरिया कैलकुलेट करना है किसका, क्वाड्रेंट का। सो एरिया ऑफ क्वाड्रेंट और उसमें से हम माइनस करेंगे क्या, एरिया ऑफ स्क्वायर। तो चलिए आप सबसे पहले तो क्वाड्रेंट का जो एरिया है वो निकालिए। क्वाड्रेंट के एरिया का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, अब क्वाड्रेंट आपका सर्कल जो होता है उसका क्या होता है, 1/4 होता है। सो हम ये कह सकते हैं कि इसका जो एरिया होगा वो पाई आर स्क्वायर अपॉन फोर होगा, ठीक है, 1/4 होता है। माइनस एरिया ऑफ स्क्वायर क्या हो जाता है कि जो भी इसकी साइड होगी उसका स्क्वायर हो जाता है। तो आपको बच्चा ये कैलकुलेट करना है, तो इसके लिए आप कैलकुलेट करेंगे सबसे पहले क्या, साइड। आप मुझे बता सकते हैं कि यहाँ पे जो आपके पास सर्कल बना हुआ है, जो स्क्वायर बना हुआ है, उसकी साइड क्या है? नो, नहीं है ना। आपके पास ये कंप्लीट साइड दी हुई है आपको 62, ठीक है। अब बच्चा ये जो 62 है, लेकिन अगर आप ये देखो तो ये दोनों आपस में कैसे हैं, इक्वल हैं, इक्वल है ना। सो हम यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट यूज़ कर सकते हैं क्या, कि जो भी हमारे पास यहाँ पे पॉइंट्स है किस किस के, क्वाड्रेंट के, तो यहाँ पर आप मेंशन कीजिए since O A is equal to O Q, और ये हमारे पास क्या है, रेडियस है, और रेडियस वैल्यू कितनी है, 62 है। अब ये जो ओ क्यू है ये तो हमारे पास डायगोनल है किसका, स्क्वायर का, तो जो डायगोनल है वो हमारे पास कितना है, 62। डायगोनल का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, साइड इंटू रूट टू, ओके। तो ये आपके पास है 62, तो आपके पास साइड क्या हो जाएगी, साइड हो जाएगी आपके पास 62 अपॉन रूट टू, रूट टू आपके पास नीचे आ जाएगा। तो बस कॉन्सेप्ट मिल गया, आप अप्लाई कर दीजिए जो भी वैल्यूज़ है उनमें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पाई आर स्क्वायर अपॉन फोर को सॉल्व करते हैं, ओके। तो पाई, पाई आपके पास कितना है, 22 अपॉन सेवन। उसके बाद क्या है वहाँ पे, आर, आर है आपके पास radius, that is equal to 62 into 62 और डिवाइड करना है 4 से, ओके। आपको एरिया चाहिए ना शेडेड रीजन का, तो आप ऐसे ही कैलकुलेट करेंगे एरिया ऑफ शेडेड रीजन। अब इसके बाद नेक्स्ट आपको क्या करना है, माइनस कर देना है किसको, देखिए साइड का स्क्वायर, साइड आपके पास 62 अपॉन रूट टू है, आप इसका स्क्वायर कर दीजिए, यानी कि 62 into 62 divided by 2, root two का स्क्वायर 2 हो जाएगा, ओके। अब आपके पास यहाँ पे इसको जब आप सॉल्व करेंगे ये 31। तो जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, 22 को मल्टीप्लाई करेंगे किस किस से, 31 से, और फिर उसके बाद दोबारा 31 से, तो और फिर उसके बाद डिवाइड कर देंगे 7 से। तो हमारे पास आंसर यहाँ पे मिलता है 3020.28। ओके, अब आप इसको कैंसिल कीजिए, 2 से आपने ये कैंसिल किया, 31 टाइम हो गया। 62 को आप 31 से मल्टीप्लाई कीजिए, आपके पास कितना आएगा, 1922। और इनको माइनस जब हम कर देते हैं तो हमारे पास शेडेड पोर्शन का एरिया मिल जाता है, दैट इज़ इक्वल टू 1098.28। ये वैल्यूज़ आपके पास सेंटीमीटर में है, सो आप यहाँ पे कहेंगे इसकी यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाती है। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट क्लियर? सो अब क्वेश्चन नंबर 1 के बाद नेक्स्ट अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। और क्वेश्चन नंबर 2 में हमारे पास क्या कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे देखिए, find the area of the shaded region in figure where arcs drawn with center A, B, C, D intersect in pairs at midpoints P, Q, R, S of the sides A, B, B, C, C, D and D, A respectively. आप देखिए ये आपके पास फिगर है, इस फिगर में आपके पास एक स्क्वायर है और स्क्वायर में जो इनका जो वर्टिक्स है, वर्टिक्स को सेंटर सपोज करके आर्क कट किए हुए हैं। और ये जो आर्क है ये क्या करते हैं, स्क्वायर की साइड को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, मतलब टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सो हम यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट यूज़ कर सकते हैं कि जो आपके पास साइड है स्क्वायर की वो क्या है, that is the twice of radius, ये रेडियस का ट्वाइस है। क्लियर? और अगर ये रेडियस का ट्वाइस है तो आप यहाँ पर रेडियस इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। तो वो आपके पास क्या हो जाएगी, साइड अपॉन 2। साइड है आपके पास 12, सो 12 अपॉन 2 दैट मीन्स 6। तो 6 सेंटीमीटर आपके पास क्या आ चुकी है, रेडियस आ चुकी है। ओके, अब इसके बाद आपको क्या करना है कि ये जो शेडेड पोर्शन है इसको, इसका एरिया आपको कैलकुलेट करना है। तो आप एक बार देखिए क्या कि ये आपके पास क्या है, एक स्क्वायर है। ओके, इस स्क्वायर में से एक पोर्शन आपने ये हटा दिया, एक आपने ये हटा दिया, एक ये और एक ये, तो आपने यहाँ पे कितने क्वाड्रेंट्स हटा दिए हैं, 4 हटा दिए हैं। ओके, 4 क्वाड्रेंट्स क्या बनाते हैं, वो आपका बनाते हैं एक सर्कल। सो इट मीन्स आप यहाँ पे एरिया ऑफ शेडेड रीजन जब आप कैलकुलेट करेंगे तो फिर उसके बाद आपके पास कौन क्या आएगा, तो उसके लिए आप यहाँ पे क्या करेंगे, एरिया ऑफ सर स्क्वायर लेंगे और उसमें से माइनस कर देंगे किसको, एरिया ऑफ सर्कल को। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा, जो भी आपका साइड है साइड का स्क्वायर कर दीजिए। Okay, minus area of circle that is equal to pi r square. Clear हुआ? आप वैल्यूज अप्लाई कर दीजिए। साइड, साइड आपके पास कितनी है, देखिए साइड है हमारे पास 12 सेंटीमीटर, सो हम यहाँ पर 12 का स्क्वायर कर देते हैं, माइनस पाई पाई है 3.14 और रेडियस है 6, तो हम यहाँ पर 6 का स्क्वायर कर देते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास ऑप्शन आ जाते हैं। अब हम इन्हें सॉल्व करते हैं। तो जब आप इनको सॉल्व करते हो तो 12 का स्क्वायर हमारे पास होगा 144 minus pi that means 3.14, इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए 36 से। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास वैल्यू आती है 113.04। माइनस करने पर हमारे पास आ जाएगा 30.96 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस तरीके से हमारे पास शेडेड पोर्शन का जो एरिया है वो मिल जाता है। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट, अच्छे से समझ में आ गया। सो क्वेश्चन नंबर टू हमारा क्लियर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री को अब हम लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपके पास देखिए क्या सिचुएशन है कि आपके पास एक सर्कल है, okay, in figure shown a sector O A P, और इस सर्कल के अंदर आपके पास क्या है, एक सेक्टर भी बना हुआ है कंटेनिंग एंगल थीटा। इसका जो एंगल है वो हमारे पास क्या है, थीटा है। क्लियर। नेक्स्ट, अब हम इसके बाद आगे इसको मूव करते हैं तो क्या कॉन्सेप्ट है, A B is perpendicular to the radius O A. मतलब ये जो हमारे पास सर्कल है, इस सर्कल की ये जो रेडियस है ये क्या है हमारे पास, ओ ए है। इस ए पर, ओ ए रेडियस पर ये जो ए बी साइड है ये क्या है, परपेंडिकुलर है। अगर ये साइड परपेंडिकुलर है तो हम इसको परपेंडिकुलर ही बोलेंगे। क्लियर। और यहाँ पे थीटा बना हुआ है, ओके, ऐसे ये जो है यहाँ क्या बना हुआ है, थीटा बना हुआ है, तो ये वाली साइड हमारे पास क्या हो जाएगी, बेस हो जाएगी। नेक्स्ट, अब परपेंडिकुलर ये हो गया, बेस ये हो गया, तो ये क्या हो जाएगी, हाइपोटेनस हो जाएगी, और ये बी होगा, और यहाँ पे पी पॉइंट पे ये कट करती है। So O A and meets O P produced at B. O B को जब आप प्रोड्यूस करते हो ऐसे, तो ये कहाँ पे मीट करती है, ओ पी पर मीट करती है। तो आपने जो भी यहाँ पे ट्रायंगल्स के लिए वैल्यूज़ देखी, आप उनको देख लीजिए, पहले लिख दीजिए क्या क्या वैल्यूज़ हैं। ओ ए, ओ ए हमारे पास क्या है, बेस है। नेक्स्ट है हमारे पास ए बी, ए बी हमारे पास क्या है, इस ट्रायंगल के लिए परपेंडिकुलर है, और परपेंडिकुलर के बाद आपके पास क्या है, ओ बी, ये हमारे पास क्या है, हाइपोटेनस है। ठीक है, तो ये तीनों कॉन्सेप्ट अब हमारे पास है। हमसे कहा है कि जो भी आपके पास यहाँ पे शेडेड पोर्शन है, शेडेड पोर्शन आप देखिए ये क्या है, मतलब ये जो भी आपका यहाँ पे ट्रायंगल बन रहा है इस तरीके से बन रहा है। देखो आपके पास ट्रायंगल तो ये ऐसे बन रहा है, और इस ट्रायंगल में ये ओ है, ये ए है और ये बी है। क्लियर। और यहाँ से ऐसे सेक्टर निकल रहा है।
हमें यहाँ पे क्या चाहिए, इस शेडेड पोर्शन की पैरामीटर चाहिए। तो जब हमें इसे ये पैरामीटर चाहिए तो हम क्या करेंगे, देखो हम कंप्लीट जो पैरामीटर है उसको लेते हैं। ये पी पॉइंट पर है तो पैरामीटर इसके लिए क्या क्या वैल्यूज चाहिए, एक तो चाहिए हमें ए बी, क्लियर। और ए बी के बाद हमें चाहिए क्या, देखो ए बी ये वाली साइड, एक ये वाली साइड चाहिए, ये क्या है हमारे पास पी बी है, एंड नेक्स्ट ये चाहिए हमें, और ये क्या है हमारे पास आर्क है, तो हमें आर्क पी ए बी चाहिए। इन तीनों की वैल्यूज़ को आप कैलकुलेट कर लो, आपके पैरामीटर आ जाएगी सम करने पर। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ए बी, ए बी हमारे पास क्या है, परपेंडिकुलर है, अभी अभी हमने देखा, क्लियर। और फिर उसके बाद आप देख रहे हो कि ओ ए ये आपके पास क्या है, रेडियस भी है और ओ पी भी रेडियस है और ये बेस भी है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, परपेंडिकुलर और बेस के लिए कोई फॉर्मूला ढूंढते हैं, वो किसका होता है, टेन थीटा का होता है। ओके, तो perpendicular that is equal to A B, base, base क्या हो गया, ओ ए। तो आपके पास यहाँ से ए बी की वैल्यू इजीली मिल जाएगी आपको क्या, O A into tan theta. O A हमारे पास रेडियस है, so A B is equal to R tan theta, हमारे पास ये आ गया, फाइन। अब चलो कैलकुलेट करने चलो पी बी को। पी बी अगर आप देख रहे हो तो पी बी हमारे पास ओ बी का पोर्शन है, है ना। ओ बी में से आपने ओ पी को हटाया तभी तो आपको पी बी मिला, तो पी बी तो हाइपोटेनस है। तो अब आप हाइपोटेनस और बेस वाला फॉर्मूला देखो, तो आप यहाँ पे देखते हो हाइपोटेनस अपॉन बेस हमारे पास होता है क्या, सेक थीटा। सो हाइपोटेनस किसके इक्वल है, that is equal to O B upon base, base क्या है, ओ ए। तो आप यहाँ से ओ बी को कैलकुलेट कीजिए, क्या आएगा, that will be equal to O A into sec theta. Values apply कीजिए, O B is equal to O A, O A क्या है, रेडियस इंटू सेक थीटा, तो ये आपके पास हो गया आर सेक थीटा। अब बच्चा ओ बी तो मिल गया है, but we know that O B जो है वो किस किस से मिलकर बना है, O P plus P B से। सो हम यहाँ पर पी बी को कैलकुलेट अगर करेंगे तो हम क्या करेंगे, O B minus O P. तो ओ बी यानी कि आर सेक थीटा में से आप ओ पी, ओ पी यानी कि रेडियस को माइनस कर दीजिए, देन आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, R sec theta minus radius, किसकी वैल्यू मिल जाएगी, देखिए ये वैल्यू आपको यहाँ पे मिलेगी पी बी की। ओके, सो आपके पास पी बी की वैल्यू भी आ जाती है R sec theta minus R. आपको ए बी मिल गया, आपको पी बी मिल गया, अब बचा क्या, अब आपके पास बचा है आर्क पी ए, और आर्क का आपके पास फॉर्मूला क्या होता है, that is equal to two pi R theta upon three sixty degree. हम ये तीनों वैल्यूज़ जो हैं इनको यहाँ से पिक करते हैं और पैरामीटर के फॉर्मूला में रख देते हैं। पैरामीटर का फॉर्मूला में अभी भी हमने क्या क्या देखा था, ए बी, पी बी और ये वाला आर्क, हम इस तीनों की वैल्यूज़ रख देते हैं। ए बी हमारे पास क्या मिली थी हमें, आर टेन थीटा, ओके, उसके बाद नेक्स्ट अब हमारे पास यहाँ पे क्या है, पीबी। पीबी जो है वो हमारे पास किसकी वैल्यू आई थी, वो हमने कैलकुलेट की है। देखिए आप अब R sec theta minus R plus arc, arc हमारे पास कितना है, two pi r theta upon three sixty degree. Two से three sixty one eighty time cancel हो गया, आर कॉमन है ले लीजिए, क्या बचेगा अंदर, tan theta plus sec theta minus one plus यहाँ से pi theta upon one eighty degree, और ये क्या है, पैरामीटर। अब जरा आप अपना क्वेश्चन देखिए, आपके पास जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में आपको क्या प्रूव करना है, see from here you have to prove the perimeter of the shaded region is r into tan theta plus sec theta plus pi theta into one eighty pi theta upon one eighty minus one. तो ये ही हमने यहाँ पे सॉल्व किया है। ओके, तो यहाँ पे ये जो कॉन्सेप्ट है हमारा प्रूव होता है और हमारी worksheet भी कंप्लीट होती है। Thank you for watching my channel.